Hello everyone, welcome to my channel online GS by Diwakar. तो आपके सामने जैसा कि दिख रहा है भारत का भूगोल MCQ based geography of India by professor Sabin sir. तो यहाँ पे देखिए आप लोगों के लिए ये महत्वपूर्ण न्यूज़ है और आपको ये किताब ज़रूर खरीदनी चाहिए। कारण ये है कि जिस तरह से इसमें क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया गया उस तरह से वर्तमान समय में उपलब्ध किसी भी भूगोल की किताब में इस तरह का व्याख्या नहीं दिया गया है। कुछ ऐसे चैप्टर भी इसमें ऐड करे गए हैं, बहुत ही नए चैप्टर्स हैं जिसका आपको किसी किताब में जो है जिक्र नहीं मिलेगा। तो पूरी बात हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा कुछ हमने MCQ की जो ये बुक है इससे कुछ क्वेश्चंस भी यहाँ सेलेक्ट किए हैं, उसको भी आपको यहाँ से देख लेना है। और इसके अलावा ये किताब जो है आपको कहाँ से मिलेगी, कैसे परचेज करनी है, और इसको ये मान के चलिए कि वर्तमान समय में उपलब्ध भारत के भूगोल का कोई भी MCQ, इसके अलावा एक और बुक इसी दिन पब्लिश हुई, क्योंकि ये आपका पब्लिश हुई 18 नवंबर को, ठीक है। इस पुस्तक का विमोचन हुआ प्रयागराज में और जो लीजेंड होटल है वहाँ पे हुआ था। तो इसमें तीन किताबें थी, एक आपका ये ज्योग्राफी ऑफ इंडिया हो गया इंग्लिश का, एक आपका ये हिंदी का हो गया, इसके अलावा एक आपका जो हुआ है ये जो भौतिक भूगोल पर MCQ है, इसमें 1200 MCQ टोटल। इसमें देखिए जो इंग्लिश वाला 1200 था, ये हिंदी में टोटल ये आपका 1200 प्लस MCQ ये व्याख्यात्मक उत्तर सहित ये पब्लिश कराया गया। और इसका हमने पूरा इसमें कंटेंट ऐड कर रखा है ताकि आपको बहुत सारे लोगों को ये क्वेरी थी कि इसमें क्या-क्या टॉपिक्स हैं, जो नया वाला आया उसमें क्या-क्या ऐड किया गया है, तो इन सारी चीज़ों पे बात करेंगे। इसके अलावा इतना बेहतरीन किताब ये है कि आप खुद परचेज करेंगे, खुद आप देखिएगा। और परचेज आपको कहाँ से करना है वो भी मैं बता दे रहा हूँ। ये लास्ट में हमने देखिए क्वेश्चन ऐड कर रखे हैं सारे कुछ, और इसमें आपको ये भी दिखाऊंगा कि किस तरह से आपका यहाँ पे व्याख्या दिया गया है। अब देखिए अगर आपको परचेज करना है, इसको लेना है, कोई भी किताब जो सर की किताबें चल रही हैं, तो ये सर की कोई भी किताब आपको अगर परचेज करना है तो आपको क्या करना है, आपको इस मोबाइल नंबर पे कांटेक्ट करना है या आप व्हाट्सअप कर लीजिए इनको। प्रवालिका पब्लिकेशन के नाम से है, विजय जायसवाल जी हैं, ठीक है। आप इस नंबर पे कॉल भी कर लेंगे या व्हाट्सअप कर लेंगे। तो यहाँ पे नंबर फिर से नोट कर लीजिए, double nine three five double eight six double four nine, ठीक। यदि आपको कोई और डाउट्स होता है तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं इस नंबर पे, वहाँ आपको कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, आप कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, आपको ये बुक मिल जाएगी। यही नहीं, सर की जितनी किताबें हैं, ठीक है, सारी किताबें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। और चूँकि सर के पब्लिशर भी यही हैं तो इसलिए आपको सारी किताबें यहाँ पे आसानी से ईजिली अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए यहाँ से मैं आता हूँ आपका, सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि जो आपका ज्योग्राफी ऑफ इंडिया है ये हिंदी और इंग्लिश माध्यम वाला, ठीक, तो इसमें देखिए जो क्वेश्चन यहाँ पे आपका इंग्लिश में दिया गया है, इसमें वही चीज़ें इसमें आपका हिंदी में व्याख्या किया गया है। तो जो लोग हिंदी इंग्लिश दोनों पढ़ना चाहते हैं आप दोनों ले सकते हैं। और इसके अलावा देखिए जैसा कि मैं बात कर रहा था कि आपको व्याख्या वाला ये देखिए भारत का भूगोल जो बारह सौ MCQ है, पहले इसमें कितने थे, एट चैप्टर थे टोटल। अभी इसमें इन्होंने यानी सर ने अपडेट किया है। जियोमॉर्फोलॉजी का ये पुराना वाला क्वेश्चन है, oceanography, climatology, biogeography, environment, disaster management, hydrology और क्रायोजियोग्राफी, ठीक है। तो यानी कि थ्री ट्वेंटी सेवन ये आपका इसमें रहेगा ही। इसके अलावा जो न्यू यहाँ पे ऐड कर रखा है सर ने, तो आपका ये है, देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितने आपके हो गए। ये आपका टोटल जो है लगभग ये मान के चलिए कि सौ पेज यहाँ पे आपको सौ पेजेज और एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, यानी कि दो सौ प्रश्न आपका यहाँ पे एक्स्ट्रा है। खगोल की और हमारा सौरमंडल, पृथ्वी, ग्रह पृथ्वी, ठीक है, और मिसलेनियस क्वेश्चन है। अब ये जो टोटल किताबें हैं आपके किन एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होंगी, ये भी हम लोग बात कर लेते हैं। जैसे ये आपका भौतिक भूगोल पे हो गया, तो भौतिक भूगोल में देखिए कंटेंट आप देख लीजिए, आपका UGC NET JRF हो गया, असिस्टेंट प्रोफेसर हो गया, ठीक है, TGTPGT, या आप बिहार का जो ऑप्शनल ज्योग्राफी का पेपर होता है वो ऑब्जेक्टिव हो गया है, ठीक है, बिहार पीसीएस का, तो उसके लिए भी आपका यूजफुल रहेगा। बिहार में अगर आप TGTPGT देना चाह रहे हैं उसके लिए भी आपका यूजफुल है। अब ये भी आपका क्या है कि बहुत ही कंप्लीट डिटेल्ड में है। चलिए वहाँ पे भी हम आ जाते हैं। आपका ये भारत का भूगोल, ऐसे ही आप अपडेट, बहुत ही लेटेस्ट किताब और बहुत ही अच्छी है। अब देखिए यहाँ पे विषय सूची की हम लोग बात कर लें, जो भारत का भूगोल आपका यहाँ पे सर के द्वारा लिखा गया है, भारत का भूगोल। अब इसमें विषय सूची की हम लोग बात करें कि क्या-क्या कंटेंट इसमें आपको मिलेंगे, तो देखिए भारत के क्रेटन्स, ये आपका किसी भी भूगोल की किताब में यानी भारत के भूगोल में इजीली आपको ये नहीं मिलेगा। ये मान के चलिए कि आपका बहुत ही नया चैप्टर है और ये सर के द्वारा इंक्लूड किया गया है इसमें। भारत की विवर्तनिक रूपरेखा और भारत का उद्भव, भौमिकी संरचना, शैल की अनुक्रम, प्लेट विवर्तन और प्लेट विवर्तनिक प्लेट संचलन, विवर्तनिकी, ये पूरा इंडिया के कॉन्टेस्ट में है। सोचिएगा अभी तो क्वेश्चन का लेवल है, इसमें सर ने क्या कर रखा है कि आपका वन लाइनर वाले क्वेश्चन भी हैं, ठीक है, यानी कि लघुत्तरी वाले भी हैं, बहुविकल्पी लघुत्तरी लेवल के, और आपका यहाँ पे जो विश्लेषणात्मक प्रश्न होते हैं जैसे UPSC में आपका पूछा जाता है या आपका UGC NET JRF में पूछा जाता है, कथन कारण वाले, ठीक है, और ये वाले प्रश्न भी यहाँ पे क्या है ऐड किए गए हैं, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे कोर आपका भारत का भूआकृतिक प्रदेश, द्वीप, उष्ण स्रोत और ज्वालामुखी भारत के संदर्भ में स्पेशली, अपवाह तंत्र और अपवाह प्रतिरूप, भारत की जलवायु, भारत के वन, भारत की मिट्टियाँ और डाटा भी जो आपका यहाँ पे इंक्लूड किया गया बहुत ही लेटेस्ट डाटा है, ठीक है। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएँ, पर्यावरण अवनमन व प्रदूषण, पर्यावरण कानून, आपदा प्रबंधन, भारत में जैव विविधता, वन्यजीव संरक्षण, कृषि प्रादेशिकरण, कृषि क्रांतियाँ, ठीक है, प्रमुख फसलें। और इसके अलावा जो आपका देखिए खनिज संसाधनों की हम लोग बात कर लें तो खनिज संसाधन हो गए, उद्योग और औद्योगिक प्रदेश। और ये देखिए यहाँ से हर बार आपकी परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जा रहे हैं। कोई भी आप एग्जाम देंगे उस एग्जाम के लिए ये आपका बुक पूरा रामबाण साबित होगी, क्योंकि इस तरह के MCQ आपको इजीली नहीं मिलेंगे, कहीं नहीं मिलेंगे। अब देखिए मैं ऐसा नहीं कि ऐसे ही आपको बता रहा हूँ, अभी यहाँ पे आप देखिए कि किस तरह के प्रश्नों को इसमें इंक्लूड किया गया है, ठीक है। इसमें देखिए आपका तीन प्रकार के प्रश्नों के उनके उत्तर और व्याख्या सम्मिलित किया गया है। बहुविकल्पी की हम लोग बात करें, ठीक है, तो बहुविकल्पी भी यहाँ पे ऐड किया गया है। और इसके अलावा यहाँ पे लघुत्तरीय प्रश्न है, ठीक है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, उनकी विशद व्याख्या है, ठीक है। स्थान स्थान पर मानचित्र भी ऐड किए गए हैं, मैप भी आप ओपन करेंगे बुक तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पूरा मेंशन किया गया है और सर का ये कांटेक्ट नंबर है, अगर आप लोग कांटेक्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल सर जो है इलाहाबाद में है नहीं। यहाँ पे देखिए जो किताब दी गई है, इस किताब में क्या क्या चैप्टर्स हैं उसको हमने पहले ही आपको मेंशन कर दिया, जो बारह सौ एम सी क्यू है, ठीक है। इसमें जो नए ऐड किए गए हैं, अब जैसे आप लोगों ने अगर एक हज़ार एम सी क्यू का ले लिया होगा तो ये इसमें दो सौ और एक्स्ट्रा है, अगर आप देखना चाहेंगे तो इसको ले लीजिएगा, ठीक है। और ये भारत का भूगोल में MCQ और क्वेश्चन आंसर दोनों हैं, ठीक है। ये अध्याय हमने पहले ही आपको बता दिया। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं, आप हिंदी या इंग्लिश किसी भी माध्यम में देखना चाहते हैं तो आप इसको देख सकते हैं। इसके अलावा देखिए अब हम लोग आ जाते हैं जो पहला चैप्टर सर ने मेंशन किया है, भारत का क्रेटन, यानी क्रेटन्स ऑफ इंडिया, ठीक है। तो अब देखिए इसमें जो प्रश्न दिया गया है, किस तरह के प्रश्न बनाए गए हैं, और जब आप बुक देखेंगे तो बुक में सर ने जो है पूरा मैप भी मेंशन कर रखा है कि भारत के जो क्रेटन्स हैं उसका मानचित्र, ठीक है, यानी क्रेटन्स ऑफ इंडिया के बारे में उन्होंने पूरी तरह से वहां पे व्याख्या किया है। पहला देखिए दिया है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय उपमहाद्वीप के भौमिकी इतिहास के प्रारंभ होने का लगभग सही समय था, यानी भारत के उपमहाद्वीप का जो जियोलॉजिकल हिस्ट्री है, ठीक है, उसके प्रारंभ होने का जो सही समय लगभग क्या था, ये लगभग 4.57 बिलियन वर्ष पूर्व या 4 बिलियन वर्ष पूर्व या 5.5 बिलियन या आज से 4.6 बिलियन, ठीक है। तो राइट आंसर इसमें क्या हो गया, अब देखिए उत्तर एक हो गया, ए हो गया। अब यहाँ से थोड़ा सा आप व्याख्या को समझिएगा।
यहाँ पे दिया गया है कि भारतीय उपमहाद्वीप का जो भौमिकी इतिहास है आज से लगभग कितना है, 4.57 बिलियन वर्ष पूर्व सौरमंडल के अन्य ग्रहों की उत्पत्ति तथा रचना के साथ ही पृथ्वी की उत्पत्ति और शीतलन, यानी कि जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई, यानी कि क्या हुआ कि धरातल की माना जा रहा है कि जो पृथ्वी की उत्पत्ति हुई थी उस समय क्या थे, सारे ग्रह जो है गर्म थे, ठीक है। उसके बाद उसका क्या हुआ, कूलिंग हुआ यानी शीतलन हुआ और सॉलिडिफिकेशन हुआ। उसके द्वारा क्या हुआ कि क्रस्ट के निर्माण के साथ ही आरंभ हो गया था, ठीक है। तो भारत का जो भौमिकी इतिहास था वो 4.57 मिलियन पूर्व जब अपना ग्रहों की उत्पत्ति हुई, पृथ्वी की उत्पत्ति हुई, उस समय पृथ्वी की कूलिंग और सॉलिडिफिकेशन हुआ। उसी के साथ जो है भारत के उपमहाद्वीपीय की भौमिकी इतिहास के क्रस्ट का भी निर्माण प्रारंभ हो गया था, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, व्याख्या हो गया, पहले का उत्तर ये हो गया। दूसरे में देखिए, निम्नलिखित में से कौन क्रैटन का सही अर्थ। अब देखिए ये बहुत ही न्यू, बहुत ही न्यू क्या कि ये आपका न्यू ही है क्रेटन्स ऑफ इंडिया। ये आपको पहली बार तो ये समझ में नहीं आएगा, बिना ये आप डिटेल में पढ़ेंगे तभी आपको ये क्लियर आएगा। क्रेटन्स का सही अर्थ क्या होता है, दिया है कि क्रेटन्स पृथ्वी की क्रस्ट पर गतिशील ब्लॉक होता है। दूसरा दिया है कि क्रेटन्स पृथ्वी की क्रस्ट का बृहद अस्थायी दृढ़ स्थिर ब्लॉक होता है जिसकी रचना आधारीय प्राचीन रवेदार शैलों से हुई रहती है। यह महाद्वीप और महादेश का नाभिक यानी न्यूक्लियस होता है। क्रेटन्स प्रायः विवर्तनिक, विवर्तनिक प्लेटों के किनारों पर पाए जाते हैं। क्रेटन्स पतली क्रस्ट होती है और गहरी महाद्वीपीय शैलों से बना है। अब देखिए यहाँ पे एक क्रेटन है, क्रेटोजन्स होते हैं, ठीक है। तो दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो क्रेटन्स क्या होता है यहाँ पे देखिए, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन, कि पृथ्वी की क्रस्ट पर जो अस्थायी दृढ़ और स्थिर ब्लॉक होता है जिसकी रचना किससे होती है, इसका निर्माण किससे हुआ है, प्राचीन रवेदार शैलों से। किससे हुआ है, ठीक है। तो महादेशों का ये आपका न्यूक्लियस कह रहा है कि देखिए क्रेटन जो है ये ग्रीक भाषा में क्रेटोस से बना है, ध्यान रखिएगा इसको थोड़ा सा, ये आपका टेक्निकल पॉइंट है और इसी को आपको ध्यान रख के चलना है। ये क्या करना है कि क्रेटोस शब्द से लिया गया जिसका अर्थ क्या होता है, कठोर या दृढ़ यानी रिजिड होता है। क्रेटन पृथ्वी की क्रस्ट का प्राचीन और बृहद ब्लॉक होता है और इसकी रचना क्रस्ट और ऊपरी मेंटल से, ध्यान रखिएगा। प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि क्रेटन्स की, क्रेटन का निर्माण किससे होता है, तो क्रस्ट और अपर मेंटल से होता है। सामान्यतः क्रेटन क्या होते हैं, महाद्वीपों के अंदर केंद्रीय भागों में पाए जाते हैं।
ठीक है, ये मान लीजिए महाद्वीप हो गया, इसमें आपका क्या होता है कि क्रस्ट और मेंटल के अपर पार्ट से क्रेटन बना होता है। ये महाद्वीपों के केंद्रीय भाग में होते हैं। यह महाद्वीप एवं बृहदाकार यानी बड़े स्थल मंडल के न्यूक्लियस को प्रदर्शित भी करता है। कौन? क्रेटन। ठीक है, क्रेटन के निर्माण की प्रक्रिया को क्रेटनाइजेशन भी कहते हैं। क्रेटन जो है ये क्रिस्टलाइन आधारित शैलों का यानी कि बेसमेंट रॉक का बना होता है। ये अनुमान किया जाता है कि जो पहला क्रेटन बना था ये आर्कियन ईवान के समय। ठीक है, ये आपने समझ लिया होगा यहाँ से। तो इसी तरह के प्रश्न जो है उसमें सर ने बनाया है पूरा और बहुत ही डिटेल्ड में। ये देखिए आपका क्या हो गया, डिटेल्ड वाले प्रश्न हो गए, यानी कि जब आप क्रेटन के बारे में कंप्लीट डिटेल समझ पाएंगे तभी इन प्रश्नों को सॉल्व कर पाएंगे। जब तक आपको क्रेटन्स के बारे में विस्तार से जानकारी नहीं होगी तब तक आप क्रेटन्स को क्लियरली जो है उसको डिफाइन नहीं कर पाएंगे। ठीक है, जैसे एक प्रश्न इसमें सर ने मेंशन किया है जो यहाँ पे आपका नहीं दिखा है, लेकिन मैं चूंकि बुक में देख के आपको यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ। ठीक है, तो उसमें प्रश्न ये है कि प्रायद्वीपीय भारत को कितने क्रैटोनिक या क्रस्टल ब्लॉक में विभाजित किया गया है। ठीक है, किसको बोल रहा है ये? ये प्रायद्वीपीय भारत की बात किया जा रहा है। तो यहाँ पे जो सर ने क्वेश्चन बनाया कि प्रायद्वीपीय भारत को कितने क्रैटोनिक या क्रस्टल ब्लॉक में डिवाइड किया गया है। ठीक है, कितने में डिवाइड किया गया? ऑप्शन आपके पास फोर है, सिक्स है, फाइव है और सेवन है। तो कितने में डिवाइड किया गया? प्रायद्वीपीय भारत को पांच क्रैटोनिक ब्लॉक में डिवाइड किया गया है। ठीक है, जिसमें अब ये पांचों के बारे में भी थोड़ा सा जान लीजिए जो सर ने मेंशन कर रखा है, जिसमें पहला ये है कि भांड्रा ब्लॉक, ठीक है, पहला है भांड्रा ब्लॉक, दूसरा है आपका सिंहभूम ब्लॉक, सिंहभूमि ब्लॉक, और तीसरा ब्लॉक है बुंदेलखंड का जो क्रेटन्स है। ठीक है, बुंदेलखंड का जो क्रेटन्स है, और चौथा आपका यहाँ पे अरावली का जो क्रेटन्स है, और पांचवा जो है आपका ये धारवाड़ का जो क्रेटन्स है। ये पांच क्रेटोनिक ब्लॉक्स बताए गए। कहाँ पे बताए गए? जो आपका प्रायद्वीपीय भारत है। ठीक है, उसके बारे में इन्होंने ये पांच बताया। जैसे उन्होंने एक और क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है कि द्रविडियन शील्ड नामावली कितने ब्लॉकों में या किसके लिए उपयोगी है? तो ये द्रविडियन यानी कि कर्नाटक या धारवाड़ क्रेटन्स के लिए उपयोगी है। ठीक है, इस तरह से पूरा ये जो बुक है बहुत ही लेटेस्ट और बहुत ही नई चीज़ों के बारे में इसमें आपका मेंशन किया गया है। देखिए कुछ क्वेश्चन हमने और ऐड कर रखा है। भारत में आर्यन वर्ग के निम्नलिखित सेल सिस्टम में से कौन प्राचीनतम सेल सिस्टम है? ठीक है, जो आर्यन क्रम की चट्टाने हैं, ठीक है, उसमें कह रहा है कि कौन सा रॉक सिस्टम जो है सबसे प्राचीनतम है? क्रिटेशियस है, गोंडवाना है, ट्रियासिक है या टर्शियरी? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा?
बी हो जाएगा गोंडवाना सेल सिस्टम, ठीक है। इसमें व्याख्या में देखिए कि अवसादी शैलों तथा कोयलों की यानी कोल सीम्स वाला भारत का गोंडवाना सेल सिस्टम आर्यन वर्ग के सभी सेल सिस्टम के प्राचीनतम सेल सिस्टम। ध्यान रखिएगा कि ये कह रहा है कि सेडिमेंट्री और कोल सीम्स, ठीक है। भारत का गोंडवाना सेल सिस्टम जो है ये आर्यन वर्ग के सभी सेल सिस्टम में प्राचीनतम है। निचले गोंडवाना सेल सिस्टम का यानी कि सेल तंत्र का यानी, ठीक है, आज से लगभग ये निर्माण कितने हुए 225 मिलियन वर्ष पूर्व कार्बोनिफेरस से लेके परमियन काल तक ये हुआ है। कहाँ से कहाँ तक? कार्बोनिफेरस से लेके परमियन काल तक। यहाँ पे एक प्रश्न और देख सकते हैं, भारत के गोंडवाना सेल सिस्टम के विषय में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। ठीक है, इसमें दिया है कि भारत में Gondwana rock system Aryan group के सभी सेल सिस्टम में नवीनतम सेल सिस्टम है, यानी कि नई सेल सिस्टम है जो गोंडवाना रॉक सिस्टम है। ठीक है, तो पहला तो ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए सबसे प्राचीनतम ऊपर लिखा गया, अब यहाँ पे प्रश्न जो बना है कह रहा है कि नवीनतम है, तो पहला तो रॉन्ग हो गया। दूसरा देखिए, गोंडवाना सेल सिस्टम का नामकरण प्राचीन गोंड राज्य मध्य प्रदेश, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश की गोंड जनजाति के आधार पर हुआ है, तो ये तो आपका राइट हो जाएगा। दूसरा देखिए, गोंडवाना सेल सिस्टम परतदार या अवसादी सेडिमेंट्री रॉक से बना हुआ, ये भी राइट है। यहाँ पे मेंशन किया गया ना सेडिमेंट्री या कोल सिम्स, ठीक है। गोंडवाना में कोयले की प्रधानता पाई जाती है, तो इसलिए यहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक्स की जो है ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे है। गोंडवाना सिस्टम में जीवाश्म नहीं पाए जाते, कह रहा फॉसिल्स यहाँ पे नहीं पाए जाते हैं गोंडवाना सिस्टम में, तो ये रॉन्ग हो जाएगा। क्यों रॉन्ग हो जाएगा? गोंडवाना सिस्टम में फॉसिल्स पाए जाएंगे भाई, यहाँ पे आपका कोयला मिल रहा है, सेडिमेंट्री रॉक्स है, तो जाहिर सी बात है अगर सेडिमेंट्री रॉक्स है तो फॉसिल्स पाए जाएंगे, क्योंकि सेडिमेंट्री रॉक्स का निर्माण भी फॉसिल्स से भी होता है। देखिए जब इसके निर्माण की आप बात करेंगे अवसादी चट्टानों की परिभाषा जो आपने देखा होगा, एक तो जो आपका हो गया कि आपके जो फॉसिल्स हैं इनके सड़े गले जो यहाँ पे अस्थि पंजर है, यहाँ पे क्या होगा अवसादों का जमा होगा, इससे सेडिमेंट्री रॉक्स बन जाएगी। इसके अलावा जो आयोनाइजेशन होगा उसके द्वारा होगा। इसके अलावा जो आपका चट्टाने हैं, चाहे आग्नेय चट्टाने हो गई, तो आग्नेय चट्टानों के टूट फूट से उसके जमाव की वजह से भी क्या होगा, सेडिमेंट्री रॉक्स का निर्माण होगा। तो यहाँ पे इन्होंने क्या दिया कि गोंडवाना सिस्टम में जो फॉसिल्स हैं नहीं पाए जाएंगे, ये रंग हो जाएगा। ठीक है, पहला भी रंग है, फोर हो गया, टू थ्री अभी राइट है। फिफ्थ देखिए, गोंडवाना सिस्टम की चट्टानों का निर्माण आज से लगभग 250 से 225 मिलियन वर्ष पूर्व कार्बोनिफेरस से लेकर परमियन कालों तक हुआ, तो ये राइट है। और ये क्यों राइट है, यहाँ पे देखिए आपका इसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पे मेंशन किया गया है ना, निर्माण आज से लगभग 225 मिलियन वर्ष पूर्व ऊपरी कार्बोनिफेरस परमियन से लेके यहाँ पे आपका ये हुआ है, तो ये आपका कहाँ हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दो, तीन और पाँच ये उत्तर में आपका मेंशन भी है, तो ये आपके राइट हो जाएंगे, ठीक। इसी तरह से यहाँ पे आपका इतनी डिटेल्ड व्याख्या आपका दी गई। इसके अलावा आप हमारे बैचेस से जुड़ना चाह रहे हैं, जो आपका कोर्स चल रहा है, तो इस नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं या हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, GS by diwakar करके है, ठीक है। वहाँ पे आपका बिहार का भी मिल जाएगा, सारा कुछ अवेलेबल है। अब देखिए उसी की व्याख्या यहाँ पे दी गई है। अब यहाँ पे 150 नंबर देख लीजिए, गोंडवाना सिस्टम चट्टानें कौन सी नहीं पाई जाती हैं, ठीक है। गोंडवाना में कौन सा जो है चट्टानें नहीं पाई जाएंगी, दामोदर घाटी नदी, महानदी है, निचली गोदावरी नदी घाटी है, लिडार नदी या स्पीति नदी घाटी, ठीक है। तो ये आपका स्पीति नदी घाटी है, लीडर नदी घाटी जो है ये आपका गोंडवाना सिस्टम का पार्ट नहीं है, जबकि दामोदर और निचली गोदावरी, महानदी ये सभी इसके पार्ट हैं। क्यों नहीं पार्ट है, देखिए लीडर नदी जो है कहाँ पे है, कश्मीर में है। हिमाचल आपका, हिमाचल में स्पीति नदी घाटी सिस्टम है। तो ये गोंडवाना सिस्टम की परतदार अवसादी चट-, अवसादी चट्टानों या फॉसिल्स फेरस चट्टानों में ये नहीं पाई जाती, बल्कि इन घाटियों में बिंद सेल सिस्टम की स्लेट, सेल, क्वार्टजाइट, ठीक है, ये चट्टानें पाई जाएंगी। तो ये क्लियर हो गया यहाँ तक आपका। चलिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और यहाँ से आपका एग्जाम में ये मान के चलिए कि शत प्रतिशत आपसे प्रश्न यहाँ से बनेंगे ही बनेंगे, ठीक है। देखिए दिया है कि भारत में कुल कितने प्रमुख औद्योगिक प्रदेश हैं, कुल कितने प्रमुख औद्योगिक प्रदेश हैं, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर दे रहा हूँ आप लोगों के लिए और इसको हम लोग डिटेल्ड में करते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। कितने औद्योगिक प्रदेश हो गए भारत में, पाँच दिया है, आठ दिया है, नौ दिया है, सात दिया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएंगे, आठ मेजर, ध्यान रखिएगा ये मेजर की बात कर रहा है, ठीक है। तो इसमें दिया है कि परंतु कॉमन आधार पर भारत में कुल आठ जो मेजर इंडस्ट्रियल रीजन है, ठीक है, अलग-अलग विद्वानों के द्वारा जो वर्गीकरण किया गया। अभी देखिए इतना डिटेल्ड व्याख्या आपको कहीं मिलेगी नहीं। तो ट्रिवार्था और बर्नर ने 1944 में भारत को कर्मचारियों की संख्या के आधार पर तीन बड़े स्तरीय औद्योगिक प्रदेशों में डिवाइड किया, जिसमें नॉर्थ, साउथ और वेस्ट रीजन इंडस्ट्रियल रीजन थे, ठीक है। ये किसके द्वारा, ट्रिवार्था और बर्नर के द्वारा। अब आते हैं पीपी करन और डब्ल्यू एम जेनकिंस। जेनकिंस ये टाइम पीरियड है इनका 1957 में, और इन्होंने क्या किया कि उद्योगों के घनत्व और श्रमिकों की संख्या के आधार पर भारत को अलग-अलग इंडस्ट्रियल रीजन में डिवाइड किया, जिसमें उन्होंने कितने भागों में किया, एक नंबर पे आपका कोलकाता हुगली प्रदेश, दूसरे नंबर पे मुंबई पुणे प्रदेश, तीसरे पे आपका छोटा नागपुर प्रदेश है, चौथे पे अहमदाबाद और बड़ौदा वाला रीजन हो गया, पांचवें पे मदुरई, कोयम्बटूर, बंगलुरु और कोयम्बटूर, बंगलुरु प्रदेश, ये साउथ वाले रीजन हो गए, ठीक है। तो ये टोटल पाँच वर्गों में डिवाइड किया किसने, पीपी करण और जेनकिंस ने। ट्रेवार्था ने कितने में किया, तीन में भागों में किया, ठीक है। ये आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। अब आर एल सिंह की बात कर लेते हैं। आर एल सिंह जी ने 1971 में इन्होंने इंपेरिकल ऑब्जर्वेशन के आधार पर, अनुभवी पर्यवेक्षण के आधार पर भारत में कुल 11 इंडस्ट्रियल रीजन की बात करी। ग्यारह में इन्होंने कोलकाता, हुगली प्रदेश एक ले लिया, दक्षिण बिहार और उड़ीसा वाला रीजन ले लिया, अहमदाबाद वडोदरा का, मुंबई पुणे का, बंगलुरु चेन्नई, कोयम्बटूर मदुरई और शिवकाशी प्रदेश, केरल प्रदेश, लखनऊ कानपुर वाला रीजन, दिल्ली गाजियाबाद अमृतसर प्रदेश, डिगबोई प्रदेश और पूर्वी उत्तर प्रदेश और उत्तरी बिहार वाला जो रीजन यानी पूर्वांचल और उत्तरी बिहार का ले लिया। तो ये आर एल सिंह ने टोटल कितने में किया, ग्यारह में। तो तीन चीजें आई, ठीक है। पीपी करण ने कितने में किया, पाँच में किया था, और आर एल सिंह ने जो है आपका टोटल ग्यारह में कर दिया। आप देखिए भारत के जो प्रमुख औद्योगिक प्रदेश हैं, इसकी हम लोग बात करें तो इसमें मेंशन किया गया कि भारत के जो प्रमुख औद्योगिक प्रदेश हैं ये आठ प्रदेश हैं। कौन कौन से, किन आधारों पर इनका वर्गीकरण किया गया, ठीक है, दिया गया है कि आठ प्रमुख प्रदेशों का वर्गीकरण जो किया गया ये निम्न आधारों पर किया गया। पहला ये कि जो इंडस्ट्रियल यूनिट्स थे उनकी संख्या के आधार पर, औद्योगिक कार्यों में जो पावर यूज की गई उसकी मात्रा कितनी रही, औद्योगिकों में जो श्रमिकों की संख्या उद्योगों में थी, ठीक है, इसके अलावा जो सकल औद्योगिक उत्पादन रहा है, द्वितीय कार्यों में लगी जनसंख्या, भौगोलिक आर्थिक दशाएँ और कुल श्रमिकों का औद्योगिक श्रमिकों का प्रतिशत, ठीक है। तो यानी कि ये सात आधारों पे आठ औद्योगिक प्रदेशों का निर्धारण किया गया। तो ये आप क्लियर हो गए। अब देखिए प्रश्न यहाँ से भी पूछ सकता है कि भारत के प्रमुख जो औद्योगिक प्रदेश हैं उसका निर्धारण किन आधारों पे किया गया। अब इसमें से चार विकल्प दे दे या तीन दे दे, एक कोई और दे दे, पूछे कि इनमें से कौन सा सही नहीं है, तो यानी कि जब आप इन सभी को जानते रहेंगे तभी आप उसको कर पाएँगे, ठीक है। इस तरह के प्रश्न आपको ऐसे ही अटेम्प्ट करने पड़ते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन यहाँ पे हमने सेलेक्ट किया, कम से कम पाँच से सात प्रश्न यहाँ पे हो जाएँगे। भारतीय पंजाब मैदान के निम्नलिखित भागों में से किस भाग को देश का खंजर या तलवार, यानी देश का खंजर या तलवार हाथ, यानी sword arm of the country कहा जाता है तथा बहादुर सिखों का पालना भी कहा जाता है। सोचिए, भारतीय पंजाब मैदान के निम्नलिखित भागों को देश का खंजर हाथ या फिर बहादुर सिखों का पालना कहा जाता है, यानी क्रेडल ऑफ ब्रेव सिख्स कहा जाता, सिख कहा जाता है। मालवा प्रदेश को मांझा, सरहिंद या दोआब, तो राइट आंसर ये माझा प्रदेश को कहा जाता है। ये भी समझ लीजिए, माझा मैदान तथा प्रदेश को देश का खंजर हाथ यानी sword arm of the country कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस प्रदेश में बड़ी संख्या में नवयुवक भारतीय सेना में भर्ती थे।
और अभी भी हो रहे हैं। माझा प्रदेश को बहादुर सिखों का पालना की क्यों कहा जाता है? क्योंकि माझा के जो सिख थे ये बहादुर होते थे, इनमें लड़ने वाली प्रवृत्ति पाई जाती थी और यही कारण है महाराजा रणजीत सिंह ने माझा क्षेत्र में ही सिख साम्राज्य की स्थापना करी थी। अब सोचिए, भूगोल के साथ साथ आपका इतिहास भी क्लियर हो गया कि सिख साम्राज्य की स्थापना महाराजा रणजीत सिंह ने माझा क्षेत्र में ही क्यों किया, क्योंकि माझा क्षेत्र के जो पंजाब पंजाबी थे, ठीक है, वो बहादुर थे, उनमें लड़ने की प्रवृत्ति पाई जाती थी, लड़ाका थे, इसलिए वहां पे सिख साम्राज्य की स्थापना करी गई। क्लियर हुआ? अब देखिए एक और प्रश्न है यहाँ पे आपका कि भारत के विशाल मैदान के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक, ये ध्यान रखिए, सही नहीं है। पहला दिया है नदियों के मध्य स्थित जलोढ़ भूमि यानी एलुवियल लैंड्स को दोआब कहते हैं। ठीक है, तो पहला तो ये राइट है क्योंकि नदियों के मध्य, जैसे ये आपका एक नदी इधर से आ गई, एक इधर से आ गई, ठीक है, और ये वाला जो एरिया हो जाएगा ये दोआब क्षेत्र हो जाता है। ठीक है, दो आब, ठीक है, दो यानी दो नदियों का आब बाहु क्षेत्र। जलोढ़ नदियों यानी जो एलुवियल रिवर्स हैं इसके किनारे के बाढ़ के मैदान नवीन जलोढ़ यानी खादर को भारत के पंजाब मैदानों में बेट कहते हैं, तो ये भी आपका राइट है। ठीक है, तो जो खादर मैदान है, खादर यानी कि जो हमेशा बाढ़ग्रस्त होता है, बांगर थोड़ा सा जो पुरानी खादर मृदा होती है जहाँ पे बाढ़ का पानी अक्सर नहीं पहुंच पाता, नहीं पहुंच पाता, वो आपका बांगर हो जाते हैं। कम उपजाऊ होती है बांगर, खादर ज्यादा उपजाऊ होती है। ठीक है, तो जलोढ़ को दो पार्ट में खादर और बांगर में डिवाइड किया जाता है। खादर को ही पंजाब के मैदानों में बेट कहते हैं, तो ये राइट है। ठीक, अगला देखिए, भारतीय पंजाब मैदान के मालवा मैदान प्रदेश को देश का खंजर हाथ कहा जाता है, तो ये आपका रंग हो गया। मालवा को नहीं बल्कि माझा क्षेत्र को कहते हैं, और अभी ऊपर आपने देखा था, तो ये आपका सी वाला रंग हो जाएगा। पुराने जलोढ़ क्षेत्र को भारतीय राज्य पश्चिम बंगाल में बोरेंद्रो भूमि कहते हैं, तो ये आपका राइट है। जो बांगर वाला है, ठीक है, बांगर को पश्चिम बंगाल में बोरेंद्रो की भूमि कहते हैं, तो ये भी आपका राइट है। तो डी वाले ऑप्शन सही हो जाएंगे। इसमें कह रहा है कौन सा कथन सही नहीं है, तो सी वाला जो आपका ये सही नहीं है। ठीक है, तो I think यहाँ तक आप लोगों का क्लियर हो गया होगा। और कोई डाउट्स आपका यदि है तो आप लोग यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा जो बुक्स है ये आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। ठीक है, आप इनको मेल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, मोबाइल नंबर सारा कुछ यहाँ पे मेंशन किया गया है, इसको आप ज़रूर देख लें और इस किताब को ज़रूर परचेज कर लें, क्योंकि ये किताब आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि इस तरह का जो डिटेल्ड में एक्सप्लेनेशन की किताबें जल्दी आपको मिलेंगी नहीं। और उसी पे मैं चलता हूँ आपको लेके।
तो देखिए यहाँ पे फिजिकल ज्योग्राफी का ये टोटल मेंशन किया गया है और ये है आपका जो बुक आपकी लॉन्च हुई है। और सर का जो टोटल वीडियो है वो आप लोगों को पता ही है कि ये चैनल है अपना online GS by diwakar और इसी पे सर के टोटल 122 वीडियो अभी भी उपलब्ध हैं, इसको आप लोग यहाँ से देख लीजिएगा। इसके अलावा जो बुक विमोचन के कुछ वीडियोज़ अभी और भी अवेलेबल हैं वो धीरे धीरे करके आपको डेली मिलेंगे। अब बुक विमोचन के समय आप सोचिए कि उस समय भारत के तमाम जो जोग्राफर्स थे वहाँ पे उपस्थित थे, जो आपके अलग अलग कमीशंस में इंटरव्यू वगैरह में जाते हैं या पेपर बनाने के लिए जाते हैं, ठीक। तो आप देख सकते हैं कि इतनी महत्वपूर्ण पुस्तकें बहुत ही कम टाइम में सर ने इसको लिखा और हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में लिखा। तो हम लोगों के लिए इससे ज़्यादा जो है और कुछ नहीं है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप लीजिए और इसको पढ़िए, ठीक है। जब आप इसको देखेंगे ना आपको खुद लगेगा कि हाँ क्या लिखी गई है, ठीक है। MCQ वाला भी ये भी आप देख सकते हैं और ये चैप्टर्स आप देख लीजिए, पूरा चैप्टर जो मेंशन किया गया है, बहुत कुछ आपको नया मिलेगा। आपने भारत का भूगोल कितनी भी बार पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ पे यदि आप पढ़ेंगे तो बहुत कुछ चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी, लगेगा कि ये चीज़ें आपको पता ही नहीं था। और आप यहाँ से खुद देख सकते हैं जो चैप्टराइजेशन हुआ है, यानी जो कंटेंट यहाँ पे है उसमें आप देख सकते हैं कि बहुत सारी चीज़ें आपको खुद अभी पता नहीं है, ठीक। तो यहाँ पे इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और ये पूरा कैसा लगा वीडियो, इसके अलावा इसी तरह से मैं और भी वीडियो जो आपका फिजिकल ज्योग्राफी है उसका भी एक रिव्यू वीडियो लाऊँगा, जिसमें आप लोग ये देख सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोगों की क्वेरी यही रहती है कि सर ने क्या-क्या कंटेंट इसमें ऐड कर रखा है, ठीक है। तो जो फिजिकल ज्योग्राफी का है तो उसका सर ने लगभग जो है टोटल फेसबुक पे आपका पोस्ट करा ही रखा है, लेकिन इसका सर ने नहीं मेंशन करा, तो इसीलिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपको एक, अब पूरी किताब तो मेंशन यहाँ पे नहीं की जा सकती है ना, तो ये पॉसिबल ही है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्या करिए, किताब को परचेज करके वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक। एक बार फिर से ये देख लीजिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में है, तो आप जिस भी मीडियम में आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पे इतना ही। और ये सर की अंतिम किताब भी थी, तो इसके बाद जो है अभी देखिए आपका फिजिकल ज्योग्राफी भी हो गया है, अब बचा है केवल ह्यूमन ज्योग्राफी के MCQ, तो वो हम लोग जल्दी ही आपका यहाँ पे एक अपडेट्स लेके आएंगे जिसमें ह्यूमन ज्योग्राफी के MCQs की एक बुक के बारे में बात करेंगे। तो अभी फ़िलहाल इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।